सुप्रभात बच्चों, आज हम सीखेंगे हिंदी पाठ तेरह, Chatur Birbal. अकबर एक महान मुगल सम्राट थे। उनके दरबार में नौ प्रमुख मंत्री थे। इन्हें नवरत्न कहा जाता था। ये नौ मंत्री अलग अलग क्षेत्रों में विशेष योग्यता रखते थे। इन नवरत्नों में से बीरबल भी एक रत्न थे। बीरबल बहुत ही नेक, विद्वान और हाजिर जवाब व्यक्ति थे। अपने बुद्धि चातुर्य और अपनी हाजिर जवाबी से बीरबल ने अकबर के दरबार में उच्च स्थान प्राप्त किया था। वे राज्य की समस्याओं को हल करते, प्रजा को न्याय दिलाते और सच बात कहकर सीख भी देते। इन सब कारणों से अकबर बीरबल को बहुत चाहते थे। जिस दिन बीरबल दरबार में न आते, उस दिन अकबर बहुत उदास होते, उन्हें अच्छा न लगता। एक दिन एक राज कर्मचारी दरबार में काफ़ी देर से आया। अकबर ने उसे बुलवाया और उससे देर से आने का कारण पूछा। कर्मचारी ने कहा, हुजूर, आज अपने नन्हे बेटे की जिद के कारण मुझे देर हो गई, माफ़ी चाहता हूँ। नन्हे बेटे की जिद? कैसी जिद? कौन सी जिद? अकबर गुस्सा हो गए। हुजूर, वह हाथी पाने की जिद कर रहा था। मैं दरबार में आने के लिए रवाना हो रहा था कि वह मेरे कंधे पर आकर बैठ गया। लगा ज़ोर ज़ोर से चिल्लाने, मुझे हाथी चाहिए, मुझे हाथी चाहिए। बताइए हुजूर, मैं हाथी कहाँ से लाकर देता उसे? तो तुमने क्या किया? अकबर ने पूछा। करता क्या हुजूर, मैं खुद पानी मैं खुद हाथी बन गया और उसे अपनी पीठ पर बिठाकर घुमाता रहा। फिर क्या हुआ? अकबर ने पूछा। फिर क्या हुजूर, फिर वह बोला मुझे घोड़ा चाहिए। फिर तुम घोड़ा बन गए और उसे अपनी पीठ पर बिठाकर घुमाते रहे। वह तुम्हें कोड़े से मारता रहा, यही ना? अकबर उसकी बात काट कर बोले। हाँ हुजूर, बिल्कुल सही, पर आपको यह कैसे पता चला? कर्मचारी ने पूछा। मुझे मालूम था तुम यही कहानी गढ़ोगे। हुजूर, यह कहानी नहीं, हकीकत है। ठीक है। अकबर को गुस्सा आ गया। जाओ, आज से तुम्हारी नौकरी खत्म। अब घर बैठकर आराम से बेटे की जिदें पूरी करते रहो। बेचारा कर्मचारी बहुत गिड़गिड़ाया, बहुत मिन्नतें की, पर अकबर टस से मस नहीं हुए। उन्होंने उसकी छुट्टी कर दी। उस समय बीरबल भी दरबार में उपस्थित थे। उन्होंने अकबर का उन्हें अकबर का यह व्यवहार अच्छा नहीं लगा। उन्होंने अकबर से कहा, जहाँ पना, बेचारे पर रहम कीजिए। बाल हट बहुत बुरा होता है। बड़े बड़ों को बच्चों की जिद के आगे झुकना पड़ता है। आप इस कर्मचारी को नौकरी से मत निकालिए। किंतु अकबर ने बीरबल की भी नहीं सुनी। बीरबल फिर बीरबल फिर बोले, अच्छा जहाँ पना, आप पिता बनिए, मैं बच्चा बनता हूँ। फिर देखते हैं किसको झुकना पड़ता है। अब बादशाह को बीरबल की बात में मज़ा आने लगा। वे बोले, ठीक है। बीरबल बच्चे का अभिनय करने लगे। वे अपने हाथ पैर पटकते हुए बोले, ऊ ऊ ऊ, मैं मिट्टी का एक लोटा लूँगा। बादशाह के लिए मिट्टी का लोटा मंगवाना कठिन न था। उनका संकेत मिलते ही नौकर चाकर दौड़ पड़े और देखते ही देखते मिट्टी का लोटा आ गया। बादशाह ने बच्चा बने बीरबल से कहा, लो, आ गया तुम्हारा मिट्टी का लोटा। बीरबल बोले, अब मुझे तोता चाहिए। बादशाह के आदेश से तोता भी लाकर हाजिर कर दिया गया। फिर बीरबल एक के बाद एक चीज़ों को, चीज़ों की मांग करते रहे और सारी चीज़ें हाजिर की जाती रही। जल्दी ही दरबार में खिलौने और छोटे पशु पक्षियों का अंबार लग गया, किंतु बीरबल का हट समाप्त नहीं हुआ। ऊ ऊ करते हुए वे फिर बोले, अब एक हाथी, अब मैं एक हाथी लूँगा। अकबर बादशाह के पास हाथियों की क्या कमी थी? झट हाथी खाने से एक हाथी दरबार में हाजिर कर दिया गया। हाथी आ गया, तब भी बीरबल का रोना जारी रहा। अब क्या चाहिए तुम्हें? अकबर थोड़ा झुंझलाकर बोले। झुंझलाकर अर्थात गुस्सा होकर। ऊ ऊ ऊ, अब इस हाथी को मिट्टी के इस लोटे में डालो, बीरबल मचलते हुए बोले। यह सुनकर अकबर झल्ला उठे, लेकिन फिर शांत होकर बीरबल को समझाने की कोशिश करते हुए वे बोले, अरे हाथी लोटे में कैसे समाएगा? पर बीरबल कुछ भी सुनने को तैयार नहीं थे। वे एक ही रट लगाए रहे, हाथी को लोटे में डालो, इस हाथी को लोटे में डालो। अब अकबर अपना माथा पकड़कर बैठ गए। वे बोले, बीरबल मैं हारा और तुम जीते। अब बंद करो अपना यह ऊ ऊ, हम रख लेते हैं उस कर्मचारी को फिर से नौकरी पर। यह सुनकर बीरबल ने ऊ ऊ करना बंद कर दिया और वे हंस पड़े। बेचारे कर्मचारी ने चैन की सांस ली और उसने बीरबल को लाख लाख धन्यवाद दिया। तो देखा बच्चों, किस प्रकार बीरबल ने अपनी समझदारी से कर्मचारी की नौकरी को बचा लिया। धन्यवाद।